नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। दोस्तों आज की इस वीडियो को पूरा आप अंत तक देखना, आप सभी से रिक्वेस्ट है। इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलने वाली है, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे जो कलेक्टर है वो सिक्कों की कंडीशन को लेके भ्रमित होते हैं। मैं आजकल देख रहा हूँ सब यूएनसी बीयूएनसी ही कर रहे हैं। तो भाई रेयर सिक्का, हर रेयर सिक्का यूएनसी और बीयूएनसी कंडीशन में तो मिलेगा नहीं। नॉर्मल सिक्के को हिलाकर उसकी चमक दिखा देना कि ये लस्टर है, बीयूएनसी है, यूएनसी है। तो रेयर सिक्के तो फाइन कंडीशन में भी कलेक्ट करने चाहिए, वेरी फाइन में भी, एक्स्ट्रा फाइन में भी। मैं तो रेयर सिक्का छोड़ता नहीं हूँ, चाहे वो किसी भी कंडीशन का हो, चाहे वो फाइन हो, वेरी फाइन हो, एक्स्ट्रा फाइन हो। अभी क्या है मार्केट में जिस तरह की चल रही है, एक रेयर सिक्का है जिसकी वैल्यू बीस हज़ार रुपये है, फाइन कंडीशन में उसके पाँच सौ रुपये दिखा रखे हैं, जबकि बीस हज़ार रुपये अगर यूएनसी में है तो फाइन कंडीशन में कम से कम चार पाँच हज़ार रुपये उसकी कीमत होनी चाहिए। एक मार्केट इस तरह से होती है। एक सिक्का बहुत सारे, अगर आपने देखा होगा बुक में एक सिक्का तीस हज़ार का है, फाइन कंडीशन में उसका रेट पाँच सौ हज़ार रुपये है, जबकि तीस हज़ार अगर यूएनसी में है तो फाइन कंडीशन में चार पाँच हज़ार रुपये तक रेट जाना चाहिए। वेरी फाइन में दस हज़ार तक चला जाना चाहिए, एक्स्ट्रा फाइन में कम से कम बारह से पंद्रह हज़ार रुपये, इस तरह का रेट होता है। तो अब ये जो यूएनसी और ये बीयूएनसी का जो चलन आ गया है, सब भाग रहे हैं, दौड़ लगा रहे हैं यूएनसी और बीयूएनसी के। तो भाई आप मुझे एक बात बताओ, ये जो फिर very fine, extra fine, fine condition के जो रेयर सिक्के हैं, इनको कौन कलेक्ट करेगा? अगर आपको नहीं करने हैं कलेक्ट तो ये आप मुझे दे दो, फिर मैं खरीद लूँगा आपसे। भाई अगर आप लोगों को सिर्फ यूएनसी और बीयूएनसी ही कलेक्ट करने हैं तो आप वो कर लो। तो फिर जो आपके जो फाइन और very fine, extra fine, fine condition के जो रेयर सिक्के हैं वो मुझे दे दो आप। दोस्तों कहने का मतलब ये है क्या अगर कोई रेयर सिक्का है तो उसको फाइन कलेक्शन, फाइन कंडीशन में भी कलेक्शन में रखना चाहिए, वेरी फाइन में भी, एक्स्ट्रा फाइन में भी। बस ये ध्यान रखें सिक्के पर कोई दाग धब्बा, डेंट, स्क्रैच ना हो। फाइन कंडीशन का मतलब ये है कि सिक्के पर कोई बड़ा डेंट ना हो, बड़ा स्क्रैच ना हो, सिक्का ज़्यादा घिसा पिटा ना हो, तो एक रेयर सिक्का फाइन कंडीशन में भी कलेक्ट किया जा सकता है। यूएनसी में हर सिक्का रेयर कहाँ से लाओगे आप, यूएनसी या बीयूएनसी? आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे सिक्के दिखाने वाला हूँ जो बीयूएनसी टाइप के हैं, यूएनसी टाइप के हैं, और उसमें मैं आपको कुछ वेरी फाइन, एक्स्ट्रा फाइन और फाइन कंडीशन के सिक्के भी दिखाने वाला हूँ। और बारीकी से अध्ययन करेंगे, बारीकी से समझेंगे आज की इस वीडियो में क्या प्राइस किस किस तरह से होना चाहिए।
मैं देख रहा हूँ आजकल सभी यूएनसी बीयूएनसी के पीछे भाग रहे हैं, जबकि ये चीज़ ठीक नहीं है। रेयर सिक्के आप देखो ना ऑक्शन में, जो ऑक्शन लगते हैं, fine very fine extra fine तक के रेयर सिक्के बिकते हैं ऑक्शन में। तो सेम ऐसा ही है, मैं तो हर कंडीशन में सिक्का, रेयर सिक्का कलेक्ट करता हूँ अपनी एल्बम में। आप मेरी वीडियो में देखते भी होंगे, मैं fine very fine extra fine condition के सिक्के भी दिखाता हूँ। तो ये जो fine very fine extra fine condition के सिक्के हैं, ये भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। इनकी भी मार्केट वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है। आ, आपका यूएनसी और बीयूएनसी में ही दस हज़ार कीमत होगी और वही सिक्का अगर फाइन कंडीशन में तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी, वैल्यू हंड्रेड परसेंट होगी। मार्केट को अच्छे से समझने की ज़रूरत है। अपने सिक्के की आपको खुद वैल्यू पता होनी चाहिए क्या मेरे पास जो ये फाइन कंडीशन का सिक्का है या वेरी फाइन कंडीशन का सिक्का है, ये इतना भी गया गुजरा सिक्का नहीं है क्या इसके कोई भी दो सौ तीन सौ रुपये लगा दे, ऐसा नहीं होता है। तो आप पहले थोड़ी सी स्टडी करें, बस आप ये देखें कि आपका जो सिक्का है जो फाइन वेरी फाइन कंडीशन में है उस पर कोई दाग धब्बा डेंट स्क्रैच बहुत बड़ा कोई निशान ना हो, कोई स्क्रैच ना हो, तो फिर आपका सिक्का अच्छा है। कोई भी रेयर सिक्का अगर आपको मिलता है तो आप उसको फाइन में भी खरीदें, वेरी फाइन में भी खरीदें, एक्स्ट्रा फाइन में भी खरीदें। यही सिक्के आ, आगे जाकर बहुत फ़ायदा देने वाले हैं। मैंने तो देखा है ना मार्केट में एग्जीबिशनों के बाहर जो डील होती है वहाँ तो fine very fine extra fine हर तरह के सिक्के बिकते हैं। तो समझने वाली ये बात है कि कोई भी रेयर सिक्का अगर है तो उसको हर कंडीशन में कलेक्ट किया जा सकता है, बस सिक्का बहुत ज़्यादा ख़राब ना हो, बिल्कुल ख़त्म कंडीशन में ना हो, जिसको हम बोलते हैं ना बिल्कुल बेकार कंडीशन, इस तरह की कंडीशन में सिक्का ना हो तो उसको भी कलेक्ट करना चाहिए। और सिक्कों पर बारीकी से स्टडी करना बहुत ज़रूरी है, तभी हम ये जान पाते हैं कि हमारे पास जो सिक्का है ये अपने आप में कितनी वैल्यू रखता है या हमें कितनी वैल्यू पर ये बेचना चाहिए। मार्केट को भी समझना होता है कि मार्केट किस तरह से चल रही है अभी सिक्कों की, कहाँ तक प्राइस जा रहे हैं, फाइन कंडीशन में, वेरी फाइन में, एक्स्ट्रा फाइन में, यूएनसी में। तो ये सारी चीज़ें समझनी पड़ती हैं, तब जाकर अपने सिक्के बेचें या कोई भी सिक्का खरीदे। कंडीशन के अकॉर्डिंग कीमत होती है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि एक सिक्का बीस हज़ार का है यूएनसी में और वो फाइन कंडीशन में दो सौ तीन सौ रुपये का है, ऐसा भी नहीं होता है। भाई रेयर तो वो भी सिक्का है ना, चाहे फाइन कंडीशन में हो, लेकिन अगर सिक्के की कंडीशन ठीक ठाक है तो वो अपने आप में काफ़ी वैल्यू रखता है। कहने का मतलब ये है। तो हर कंडीशन में सिक्का कलेक्ट करना चाहिए, किसी भी कंडीशन में हो, बस ध्यान ये दे कोई उस पर डेंट ना हो, कोई बहुत बड़ा स्क्रैच ना हो, तो ये सारी चीज़ें देखनी होती है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे ही सिक्के दिखाने वाला हूँ जिनको आप बी यू एन सी टाइप का बोलते हैं ना, जिस पे चमक दिखाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं भी आपको कुछ सिक्कों की चमक दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखें, वीडियो काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी उन कलेक्टर के लिए जो आम चलन के फाइन वेरी फाइन सिक्कों की कीमत भी जानना चाहते हैं और कुछ बी यू एन सी टाइप के सिक्के भी देखना चाहते हैं और उनकी कीमत जानना चाहते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को अभी लाइक कर दें।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में कुछ यूएनसी और बीयूएनसी टाइप के सिक्के देखेंगे, क्योंकि आजकल के लोग बीयूएनसी और यूएनसी सिक्कों पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, जबकि वीडियो के शुरुआत में मैंने बताया था कि कोई भी रेयर सिक्का है वो fine, very fine, extra fine, extra fine plus condition में भी नहीं छोड़ना चाहिए, उसको कलेक्ट करना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं एक बी यू एन सी कॉइन से। इस कॉइन की चमक देखें आप सबसे पहले, पूरी डिटेल एकदम स्पष्ट। उन्नीस सौ चौवन का है ये, वन रुपी। ध्यान से देख ले सिक्के को, प्रॉपर मिंट लस्टर। ये डबल स्लीव के अंदर रखा हुआ है तब इसकी चमक ऐसी दिख रही है। सिंगल स्लीव में रखूँगा तो बहुत ज़्यादा शाइन करेगा, और अगर कॉइन होल्डर में से निकाल दूंगा तो और भी ज़्यादा शाइन करेगा ये सिक्का। तो ये है उन्नीस सौ चौवन का रेयर एक रुपया B U N C condition का। इस कंडीशन में सिक्के की कीमत पाँच से साढ़े पाँच हज़ार रुपये है बी यू एन सी कंडीशन में। और दिखाता हूँ कुछ आपको। ये देखें दोनों सिक्के, ये भी बी यू एन सी कंडीशन में सिक्के हैं। पहले आप ये देखें, इसका कलर देखें, एकदम गोल्डन कलर दिख रहा होगा आपको, जिस पे प्रॉपर मिंट लस्टर है। और एक बार इस तरफ से देखें अशोक स्तंभ को, पूरी डिटेल के साथ ये दिख रहा है और मिंट लस्टर, गोल्डन लस्टर इस पर दिख रहा है। तो ये भी बी यू एन सी कंडीशन का सिक्का है। इसकी कीमत करीब एक हज़ार रुपये के आसपास होगी इस कंडीशन में। ये देखिए बी यू एन सी कंडीशन का सिक्का, प्रॉपरली मिंट लस्टर, सिक्के की चमक देखें और डिटेल देखें अशोक स्तंभ के, आँख, नाक, मुंह, फेस सब एकदम क्लियर और स्पष्ट। इसको बोलते हैं U N C to B U N C condition. इस कंडीशन में सिक्के की कीमत तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये है। जिस कंडीशन में आप ये सिक्का मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये सिक्का रेयर की कैटेगरी का है और इस कंडीशन में ये सिक्का मिलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। और दिखाता हूँ, ये देखें नेशनल इंटीग्रेशन वाली उन्नीस सौ बयासी की एक अठन्नी, जिस पे प्रॉपरली एकदम चमक है, शार्प बी यू एन सी कंडीशन का सिक्का है। एक बार अशोक स्तंभ देखें आप, अशोक स्तंभ में कितनी ज़्यादा शार्पनेस आपको दिख रही है, आँख, नाक, मुंह, फेस सब एकदम क्लियरली स्पष्ट दिख रहा है। और थोड़ा बारीकी से देखें, इसको बोलते हैं कंडीशन। इस कंडीशन में लोग सिक्के रखना ज़्यादा पसंद करते हैं। मेरे पास तो एक काफ़ी बड़ा कलेक्शन है जो कि यूएनसी और बीयूएनसी टाइप के सिक्के ही है। लास्ट में दिखा दूंगा, वो बॉक्स आपको दिखाऊंगा जिसमें सिक्के रखे हैं। तो इस कंडीशन में इसकी कीमत तीन से साढ़े तीन हज़ार रुपये, जिस कंडीशन में सिक्का आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, बी यू एन सी टाइप का सिक्का है। और दिखाता हूँ, ये देखें आप, ये भी बी यू एन सी कंडीशन का सिक्का है। डबल स्लीव में सिक्का रखा हुआ है, इसलिए इसकी चमक लस्टर नहीं दिख रहा है। तो ये भी एक बी यू एन सी कंडीशन का सिक्का है।
गोल्डन चमक होती है इन सिक्कों पर। तो इसकी कीमत इस कंडीशन में वही हज़ार से पंद्रह सौ रुपये के बीच में होती है। बी यू एन सी कंडीशन की आपसे बात कर रहा हूँ। एक क्रॉप साइज़ दिखाता हूँ आपको बी यू एन सी कंडीशन का। फर्स्ट स्ट्राइक है ये। ये डबल स्लीव में मैंने रखा हुआ है, वरना इस सिक्के पर जो डिटेल है एकदम प्रॉपरली डिटेल है, प्रॉपर मिंट लस्टर। हिंदी में एक बार पढ़ें आप, द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय फसल विज्ञान कांग्रेस। तो ये है फर्स्ट स्ट्राइक वाला B U N C condition का सिक्का। U N C to B U N C बोल सकते हैं इसको। एक यू एन सी है लेकिन मेरे पास उस यू एन सी से ज़्यादा चमक है इसमें। देखो जैसे ये सिक्का है ना, तो ये भी यू एन सी कंडीशन का है, लेकिन इस वाले में चमक ज़्यादा है। दोनों ही ये क्रॉप साइंस के हैं, फर्स्ट स्ट्राइक है, लेकिन इसमें चमक बहुत ज़्यादा है। तो इसको हम U N C to B U N C के बीच की कंडीशन कहेंगे। एक्सट्रीमली रेयर है आज के समय में, तो आपको पता ही है इसकी कीमत क्या है, तीस से पैंतीस हज़ार रुपये इस कंडीशन में इसकी कीमत है, जिस कंडीशन में सिक्के आप मेरे हाथ में देख रहे हैं। इसमें है कुछ बहुत अच्छी कंडीशन के सिक्के, वो भी मैं निकाल कर दिखा देता हूँ आपको। देख रहे हैं डबल स्लीव में किस तरह से रखे हुए मैंने, सिक्कों को इसी तरह रखना चाहिए। ये देखिए कुछ B U N C type के सिक्के। ये भारतीय रिजर्व बैंक वाली अठन्नी है, उन्नीस सौ पिचासी कलकत्ता मिंट की। ये रेयर होती है, पाँच सौ से एक हज़ार रुपये के बीच में इसकी कीमत होती है। ये देखिए बी यू एन सी कंडीशन की एक अठन्नी नेशनल इंटीग्रेशन की, ये दो अठन्नी है, एक ये दिखाई थी मैंने आपको, दोनों बी यू एन सी कंडीशन की है, ध्यान से देख लें इसको। और एक ये है, तीन से साढ़े तीन हज़ार रुपये इस कंडीशन में इस अठन्नी की कीमत है। ये तिलक जी देखिए आप, सॉरी तिलक स्टील वाला है तिलक का, और तिलक का एक स्टील का और है। ये दोनों यू एन सी कंडीशन के सिक्के हैं। बाल गंगाधर तिलक की स्टील वाले, पंद्रह सोलह सौ रुपये रेट होता है एक सिक्के का इस कंडीशन में। ये देखिए यू एन सी कंडीशन का तिलक की वाला सिक्का, ये भी बहुत ज़्यादा कलेक्टेबल और रेयर होता है। और इसमें है एयरफोर्स के और वन रुपये के क्रॉस यूएनसी कंडीशन के, ये भी आपको निकाल कर दिखा देता हूँ। लोग ऐसे सिक्के देखना ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि आम चलन से तो हर किसी के बस की बात नहीं है सिक्के ढूंढने। ये देखो दोनों ये यूएनसी कंडीशन के सिक्के हैं। ये वाला तो बी यूएनसी टाइप का सिक्का है, बहुत भयंकर चमक है सिक्के के अंदर।
वीडियो में शायद आप प्रॉपरली ना देख पा रहे हो, लेकिन ये सिक्का बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन का सिक्का है, ये 2004 का। बहुत बढ़िया कंडीशन का है और ये भी इंडियन एयरफोर्स का दो रुपये का सिक्का यूएनसी कंडीशन का। इस कंडीशन में सिक्के का रेट साढ़े तीन हज़ार रुपये है और इसका भी करीब करीब मान के चलो आप अट्ठाईस सौ से उनतीस सौ रुपये इस कंडीशन में बी यू एन सी टाइप में। एक कमाल का सिक्का और दिखाता हूँ आपको। निकल का, जगत गुरु का म्यूल कोइन, ये भी बी यू एन सी कंडीशन का सिक्का है। डबल स्लीव में मैंने रखा हुआ है, दिखाता हूँ आपको, ये देखें, ये विदाउट डॉटेड सर्कल वाला है, कॉपर निकल का म्यूल कोइन है। दस हज़ार रुपये से ऊपर इसकी कीमत होती है इस कंडीशन में। बी यू एन सी कंडीशन का है, प्रॉपर मिंट लस्टर है, अंदर भी एक स्लीव है और कॉइन होल्डर की भी एक स्लीव है। डबल स्लीव के अंदर मैंने रखा हुआ है ताकि सिक्के पर कोई मॉइस्चर ना आए, सिक्के में कोई नमी ना आए, जिससे सिक्के के लस्टर पर या चमक पर कोई फ़र्क ना पड़े। इस सिक्के की डिटेल में एक वीडियो आने वाली है जिसमें मैं सिक्के के बारे में थोड़ी डीप जानकारी दूंगा और बताऊंगा ये सिक्का फ्यूचर के लिए कितना अच्छा है और करंट टाइम में इसकी वैल्यू क्या चल रही है। अभी तो मैंने सिर्फ आपको यही बताया कि दस हज़ार रुपये से ऊपर कीमत है, लेकिन दस हज़ार रुपये से कितनी ऊपर है वो आने वाली वीडियो में आपको पता लगेगा। तो दोस्तों ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये सभी U N C to B U N C condition के सिक्के हैं। इनकी चमक, इनकी कंडीशन अपने आप में काफ़ी ज़्यादा ख़ास है और वैल्यूएबल है और इस कंडीशन में, इस चमक में ये सिक्के मिलने अब काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो चुके हैं। बहुत ही खूबसूरत सिक्के हैं ये देखने में, अपने आप में काफ़ी ज़्यादा कलेक्टेबल हैं और कंडीशन के हिसाब से ही सिक्के की कीमत होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है क्या जैसे मैं आपको एक ये सिक्का दिखा रहा हूँ उन्नीस सौ चौवन का, तो ये बी यू एन सी कंडीशन में पाँच साढ़े पाँच हज़ार का है, तो ऐसा नहीं है क्या फ़ाइन कंडीशन में इसकी कोई कीमत ही नहीं है। बिल्कुल कीमत होगी, फ़ाइन कंडीशन में भी कम से कम हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये के बीच में इसकी कीमत होगी, ठीक है। तो इसी तरह से कीमत होती है। ये मैंने आपको कुछ चमचमाते हुए सिक्के दिखाए हैं, लेकिन मैं तो fine, very fine, extra fine में भी कलेक्ट करता हूँ। तो आप भी इसी तरह का कलेक्शन करें, अपनी एल्बम को व्यवस्थित तरीके से लगाएं, अच्छे रेयर और वैल्यूएबल सिक्के कलेक्ट करें। आज की ये वीडियो, ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा दे ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।